के तौर पर आप सक्सेस होंगे। हर डिज़ाइन इंजीनियर से मिस्टेक होता है, पर उसको First class. Hello guys, there we are. Welcome back to my channel. I am Tushar and I am working as a senior mechanical design engineer at Mumbai. So friends, आज हम isometric का फोर्थ क्वेश्चन पढ़ेंगे। इस क्वेश्चन में हम बहुत ज़्यादा ट्विस्ट निकालेंगे क्योंकि इस क्वेश्चन में हम एक मिस्टेक करेंगे और आपको मैं बताऊंगा कि मैंने कहाँ मिस्टेक किया है और उसको हम एक दो मिनट में रिपेयर कैसे कर सकते हैं। बेसिकली isometric में मिस्टेक होता है तो सबको पता है, पर हम उस मिस्टेक को एक दो मिनट के अंदर आपको रिपेयर करना आना चाहिए। तो इस क्वेश्चन का यही एम है कि एक मिस्टेक करूंगा मैं इसमें और एंड में आपको वो मिस्टेक सॉल्व करके दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बेसिकली हम बेसिकली हमें पहले क्वेश्चन में ऑर्थोग्राफिक व्यू दिया होता है। ऑर्थोग्राफिक व्यू के हिसाब से हमें isometric view निकालना होता है। हमें इतना विजुअलाइजेशन पावर आप हमारा होना चाहिए कि हमें आइसो को देखकर ऑर्थो आना चाहिए एंड ऑर्थो को देखकर हमें isometric view बनाना आना चाहिए। बेसिकली पहले एक्स और वाई लाइन बना लेते हैं, उसके बाद थर्टी थर्टी डिग्री के दो एंगल मार्क करते हैं। बेसिकली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, isometric view हमें इसी हिसाब से निकालना होता है। पहले एक लाइन निकालेंगे, उसके बाद थर्टी डिग्री थर्टी डिग्री पर एक एक लाइन मार्क करेंगे, उसके बाद एक वर्टिकल लाइन खींचेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हो, पहले ऑर्थोग्राफी व्यू आप विजुअलाइज करो कि आप, आपको पहले क्या निकालना है, तो उसके हिसाब से हम पूरा डायग्राम निकालेंगे। तो बेसिकली अगर आप साइड से देखोगे तो ट्वेल्व एम एम का हमें रेडियस दिख रहा है। ओके, हमें ट्वेल्व एम एम का रेडियस गिवन है। तो पहले ट्वेल्व पर एक एक पॉइंट मार्क करते हैं, ऊपर ट्वेल्व नीचे ट्वेल्व। आराम से कीजिएगा क्योंकि isometric view में अगर एक मिस्टेक हुआ तो पूरा डायग्राम आपको फिर से निकालना पड़ सकता है। वही मैं इधर भी आपको दिखाऊंगा, एक मिस्टेक करूंगा, उसके बाद एक एक डायग्राम हम उसको रिवाइज करेंगे कि हमने मिस्टेक कहाँ किया है एंड में। तो बेसिकली बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा।
तो बेसिकली हमने पहले इनर सर्कल बना लिया है। इनर का डायमीटर है 15 mm। तो 15 mm का हमने इनर सर्कल बना लिया है। अगर आपने मेरे पहले वीडियो देख लिए होंगे तो आपको ये बहुत ज़्यादा इजी लगेगा। पहले डायगोनल ज्वाइन करते हैं बड़ा, बड़ा वाला, पहले बड़ा वाला डायगोनल ज्वाइन करते हैं, उसके बाद मिड पॉइंट के हिसाब से हम बाकी के डायग्राम बनाते हैं। Isometric Circle कैसे बनाते हैं उसके लिए भी मैंने स्पेसिफिक वीडियो दिया हुआ है। बस Isometric Circle कैसे बनाना है उसका वीडियो दिया हुआ है, जस्ट जाके विजिट करिएगा। ये डायग्राम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा Isometric Circle है। बेसिकली 8-9 Isometric Circle हम इधर बनाएंगे अभी। बहुत ईजी है, बस आपको एक बार कंसेप्ट देखना है। मैं ऊपर आई बटन में लिंक दे दूंगा Isometric Circle कैसे बनाते हैं। एक स्पेसिफिक वीडियो है 2 मिनट का, जाके वो वीडियो बाद में देख लेना। पहले हमने इनर सर्कल बनाया है 15 mm का। अब उसके बाद हमें 12 mm का, सॉरी, ओके, 12 mm रेडियस का हमें हाफ सर्कल बनाना है, जैसे कि ऑर्थोग्राफिक व्यू में हमें दिख रहा है। ऑर्थोग्राफिक व्यू को जस्ट विजुअलाइज करो, उससे आपको पता चल जाएगा कि हमें क्या बनाना है। तो जैसे कि हमें 12 mm का सर्कल बनाना है तो हमने 24, 24, 24 mm डायमीटर के एक, अ, बॉक्स बना लिया है। उस बॉक्स के बाद जो बड़ा वाला लाइन होता है हम, हमें वो डायगोनल ज्वाइन करना है। आप एक्यूरेसी से बनाना क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बड़ा वाला डायगोनल हमने ज्वाइन कर लिया है। Isometric Circle कैसे बनाते हैं, अगर आपने वो 2 मिनट का वीडियो देख लिया तो आपको बेसिकली बहुत ज़्यादा फास्ट बनाने आ जाएगा। ओके, तो बेसिकली हमने पहले मिड पॉइंट निकाल लिए थे, तो मिड पॉइंट ज्वाइन कर लिया हमने। अब 12 mm रेडियस का हम सर्कल बनाते हैं। हाफ सर्कल बनाना है हमें, जैसे कि हमें ऑर्थोग्राफिक व्यू में दिख रहा है। तो हाफ सर्कल हमने बना लिया इधर। अब हमें क्या करना है कि हमें 16 mm का डायमीटर दिख रहा है, उतना 16 mm वो पार्ट बड़ा है, तो बेसिकली वो चीज़ कर लेते हैं।
तो जैसे कि ऑर्थोग्राफी व्यू में हमें दिख रहा है कि 88 एम एम ऊपर है तो 88, 88 एम एम का हमने लाइन खींच लिया है। उसके बाद 16 एम एम का जो हमें दिख रहा है एक्स्ट्रा पार्ट, वो साइड में हमने वैसे ही हमें उसका निकालना है। जैसे हमने फ्रंट में निकाला है वैसे ही 16 एम एम उसको पीछे निकालना है। तो बहुत ज़्यादा इजी है। वैसे ही सर्कल पीछे निकालेंगे 16 एम एम पकड़ कर। हमें बस पॉइंट देखना है कि किस पॉइंट से हमें वो निकालना है। हमने जो फ्रंट में जो Isometric Circle बनाया है उसके ही रेफरेंस के पॉइंट को पकड़ के 16 एम एम पीछे खींचेंगे एंड उससे ही डायरेक्ट हम Isometric Circle निकालेंगे। तो मैंने पीछे कुछ ऐसा बॉक्स नहीं बनाया 24 बाई 24 एम एम का, फिर डायगोनल नहीं मारा, मैंने डायरेक्ट बना दिया क्योंकि, क्योंकि मैंने फ्रंट में Isometric Circle बनाया है और उसका जो रेफरेंस पॉइंट है उसको ही 16 एम एम पीछे खींचे, खींचकर मैंने पीछे का सर्कल बना दिया है। तो ये ट्रिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बस हमें फ्रंट का बनाना है और पीछे का जो बनाते हैं हम उसको हम रेफरेंस पॉइंट से हम निकाल सकते हैं। एटी एट एम एम हमने पी-, ऊपर खींच लिया है वो लाइन। उसके बाद हमें अब हमें क्या बनाना है आपको डिसाइड करना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि हमें ऊपर भी 15 एम एम का डायमीटर का एक सर्कल बनाना है। तो 15 एम एम डायमीटर का एक सर्कल बनाते हैं, रेफरेंस लाइन खींचेंगे, उसके बाद ऊपर 7.5 नीचे 7.5, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। हम 15 एम एम का एक स्क्वायर बनाएंगे। उसके बाद बड़ा वाला जो लाइन है, सॉरी डायगोनल है, उसको ज्वाइन करेंगे। उसके बाद जैसे हम Isometric Circle बनाते हैं वैसे ही ऊपर 15 एम एम का Isometric Circle बनाएंगे। बहुत ज़्यादा इजी है, आपको बस ऑर्थोग्राफिक व्यू सामने रखना है और Isometric view निकालना है। और एक्यूरेसी से निकालना, क्योंकि थोड़ा बहुत डायमेंशन आगे पीछे आपका हो सकता है। जैसा नीचे बना है हमें वैसे ऊपर बनाना है। ऊपर भी 12 एम एम का एक रेडियस का हाफ सर्कल है तो हमें वो भी बनाना है। तो 24 24 का एक बनाएंगे स्क्वायर।
isometric view बनाने के लिए टाइम लगता है। अगर आपके पास अच्छा खासा स्पीड है तो आप एक क्वेश्चन बहुत जल्दी अटेम्प्ट कर सकते हो, पर जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आएगा। अगर आप first अटेम्प्ट में isometric करना चाहोगे कि मुझे आता है सब, मैं बना लूँगा, तो एग्ज़ाम के टाइम बहुत ज़्यादा आपका टाइम कंज्यूम होगा, क्योंकि isometric बनाने के लिए आपको स्पीड चाहिए ही चाहिए। आपको कंसेप्ट पूरा आता है पर आप एग्ज़ाम में isometric नहीं बना पाओगे, बहुत जल्दी नहीं बना पाओगे, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम होता है। आपको स्पीड चाहिए उसके लिए, तो बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करना है आपको isometric का, तभी जाकर आप isometric का सम अटेम्प्ट कर पाओगे, वरना बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम करता है isometric. तो जैसे कि हमने फ्रंट में बना लिया है, तो उसका सिक्सटीन एम एम का रेफरेंस को पीछे खींचकर पीछे का लाइन बनाएंगे। रेफरेंस लाइन से, रेफरेंस पॉइंट से रियर साइड का सर्कल बनाने का प्रैक्टिस करो, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम हमारा बचता है उधर। फ्रंट का सर्कल बनाएंगे, उसके बाद जो रियर साइड है उसको रेफरेंस पॉइंट से ही बनाएंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हो फिफ्टीन एम एम लाइन आगे खींचा है, तो फिफ्टीन एम एम हम आगे खींचते हैं। जस्ट आइसोग्राफिक व्यू देखो और उसको विजुअलाइज करो, आपको बहुत ज़्यादा फास्ट बनाने में ये चीज़ आ जाएगा। हम डायग्राम को कैसे घुमा सकते हैं आपको वो चीज़ आना चाहिए। जस्ट ऑर्थोग्राफिक व्यू को देखकर हम isometric कैसे बना सकते हैं उसको विजुअलाइज करने का प्रैक्टिस करो। जितना हमारे बुक में है, दिन में दस क्वेश्चन देखो ऑर्थोग्राफिक के एंड isometric का, उसका सोल्यूशन देखो कि डायग्राम कैसे बना है, तो आपको विजुअलाइजेशन पावर बहुत अच्छा हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे एक मिस्टेक किया है और ये जानबूझ के किया है क्योंकि आपको वो चीज़ आना चाहिए। तो मैंने लगभग नाइन्टी टू एम एम का इधर लाइन खींचा है और ऑर्थोग्राफिक व्यू में हमें दिख रहा है कि वो एक सौ दो एम एम का है। मैंने नाइन्टी टू एम एम खींचा है और ऑर्थोग्राफिक व्यू में एक सौ दो एम का लिखा है। तो बेसिकली बहुत ज़्यादा टेंशन मत लेना क्योंकि ये हो जाता है बाई चांस। तो अगर आपके साथ भी ऐसा हुआ है तो आप देख लेना मैंने यहाँ पर कैसे सॉल्व किया है। मेरा ऑर्थोग्राफिक टू isometric बहुत अच्छा है, तो इसके वजह से मैं यहाँ पे जल्दी डिटेक्ट कर लूँगा कि मैंने यहाँ पे मिस्टेक कहाँ किया है।
तो बेसिकली आगे का पार्ट बनाते हैं। 28 एम एम का रेडियस है तो वो भी हम स्क्वायर बनाएंगे। तो बेसिकली हमें दो सर्कल बनाने हैं, एक 28 एम एम रेडियस का एंड 26 एम एम डायमीटर का हमें पहले सर्कल बनाना है। बड़ा वाला डायगोनल ज्वाइन करेंगे, उसके बाद नॉर्मली लिमिट पॉइंट मार्क करेंगे, उसके बाद हम उसके बाद हम सर्कल बनाएंगे। तो जैसे हम Isometric Circle बनाते हैं हम इसको भी वैसे ही फास्ट बनाएंगे। आप ये डायग्राम एक्यूरेसी से बनाना, जस्ट ऑर्थोग्राफिक व्यू देखना और उसको विजुअलाइज करना और बहुत ज़्यादा फास्ट बनाने को देखना कि हमें ये डायग्राम कैसे फास्ट बना सकता हूँ। जितना प्रैक्टिस करोगे आपको उतना ज़्यादा आएगा। तो जैसे कि आपको दिख रहा है कि हमें हाफ सर्कल ही बनाना है 28 एम एम रेडियस का, तो हमने हाफ सर्कल बना लिया है।
तो जैसे कि आप देख सकते हो कि मैंने अभी मिस्टेक किया था वो 92 एम लाइन नीचे खींचकर वो 102 एम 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 लाइन होना चाहिए था। आपको बस आपका विजुअलाइजेशन पावर बढ़ाना है कि मिस्टेक कहाँ हो रहा है, आप वहाँ से देख सको कि हाँ मेरा इस मिस्टेक यहाँ पर हुआ है। तो इनसाइड में हमें 28 एम एम रेडियस का एक सर्कल बनाना है, तो वो पहले बना लेते हैं।
अब उसके बाद ट्वेंटी एम एम पीछे हमें उसको खींचना है। तो फ्रंट का हमारा पूरा स्ट्रक्चर हो गया है, अब ट्वेंटी एम एम उसको पीछे खींचना है, तो वो सब चीज़ बना लेते हैं। तो पीछे भी हमें ट्वेंटी एट रेडियस का, ट्वेंटी एट एम एम रेडियस का एक सर्कल बनाना है। तो यहाँ पर हम रेफरेंस से नहीं लेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा रेफरेंस से हमने बना लिया है, आपको ज़्यादा इतना समझेगा नहीं, इसलिए मैं पीछे एक रेफरेंस से आपको बनाना सिखाता हूँ। जैसे, जैसे कि हमने फ्रंट में बनाया है वैसे हम पीछे बनाएंगे। जैसे कि हमने फ्रंट में Isometric Circle बनाया है वैसे ही हम पीछे Isometric Circle बनाएंगे। बस Isometric Drawing में आपको Isometric Circle बनाना आना चाहिए एंड आपको विजुअलाइजेशन करना आना चाहिए कि ऑर्थोग्राफिक व्यू से isometric view को हम कैसे देखते हैं। तो आप कौन सा भी आइसोमेट्रिक सम कर सकते हो।
तो जैसे कि आप देख सकते हो कि हमने सब बना लिया है। अब हम और जैसे कि ऑर्थोग्राफिक व्यू में हमें दिख रहा है कि जो नीचे का लाइन है वो सामने वाले जो object है उसको क्रॉस कर रहा है, बट हमारा object तो ऊपर है और नीचे वाला लाइन क्रॉस नहीं कर रहा है, तो हमने कहा तो मिस्टेक किया है, राइट। तो हमें वो मिस्टेक अभी रिपेयर करना है कि हमने मिस्टेक कहाँ किया है, कौन सा लाइन पे हमने मिस्टेक किया है, क्योंकि सामने वाला object है वो नीचे वाले लाइन को टच करके जाना चाहिए। तो उस मिस्टेक को हम रिपेयर करते हैं। सो बेसिकली हमने जो 92 एम एम लिया है उसको हम 102 एम करेंगे। मिस्टेक कैसे रिपेयर करते हैं हम वो देखते हैं। जस्ट उसी पार्ट को रि-, उसी पार्ट को इरेज करो, जितना पार्ट हमें दिख रहा है कि हाँ इस पार्ट में हमारा मिस्टेक है, तो हम उस पार्ट को रिमूव करेंगे। सो बेसिकली 102 एम एम लेते हैं यहाँ से, ओके। तो 102 तक हमने लाइन मार्क कर लिया है। उसके बाद 28 एम एम साइड वाला लाइन मार्क करेंगे, उसके बाद टॉप तक हम उसको खींचेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने कितने जल्दी मिस्टेक करेक्ट कर लिया है, क्योंकि मिस्टेक करेक्ट करना भी आपको आना चाहिए। ऐसा नहीं कि पूरा डायग्राम कट करके दूसरा क्वेश्चन ले लेंगे, नहीं, जहाँ पे मिस्टेक हुआ है उसको जस्ट फाइंड आउट करो और उसके ऊपर काम करो कि हम इस मिस्टेक को 1 या 2 मिनट के अंदर कैसे रिपेयर कर सकते हैं। तो जैसे ही नीचे लाइन जॉइन हो चुका है और बेसिकली ये डायग्राम बहुत ज़्यादा अच्छा बना है। अभी जस्ट मिस्टेक को देखो और उसको करेक्ट करना सीखो, यही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यही इस क्वेश्चन का एम था कि हम मिस्टेक करेंगे और उसको सॉल्व कैसे करेंगे, उसको 1-2 मिनट के अंदर आपको रिपेयर करना आना चाहिए। तो वही से आप डिज़ाइन इंजीनियर के तौर पर आप सक्सेस होंगे। हर डिज़ाइन इंजीनियर से मिस्टेक होता है, पर उसको कैसे हम घुम-, घुमा सकते हो, मिस्टेक वाला ड्राइंग कैसे हम उसको यूज़ कर सकते हैं, वो आपको आना चाहिए।
तो बेसिकली जितना हमारा, अ, हमें विजुअलाइज हो रहा है ड्राइंग, राइट, उसको डार्क करेंगे। जितना डायग्राम हमारा हुआ है उस सब डायग्राम हमें पहले डार्क करना है। पूरा डायग्राम डार्क करना, जो हमारे विजुअलाइजेशन पावर है, जो हमें विजुअलाइज हो रहा है उसको ही हमें डार्क करना है। जो हिडन साइड है उसको डार्क नहीं करना है। तो बेसिकली डायग्राम डार्क होने के बाद आपको उसका नामकरण करना है। नामकरण बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप नामकरण करना भूल गए तो बेसिकली कोई भी टीचर आपका एक दो मार्क्स, दो तीन मार्क्स वाई वह, तो कोई भी टीचर आपका एक दो मार्क्स या दो तीन मार्क्स वहाँ काट सकता है। तो बेसिकली डायग्राम का नामकरण करना मत भूलना, नामकरण बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सो फ्रेंड्स, नामकरण ज़रूर करना क्योंकि नामकरण इम्पोर्टेंट है। या हम नामकरण का लाइन खींचते हैं और पहले नामकरण करते हैं कि कितने एम का क्या है, कौन से एम का डायमीटर का सर्कल है या कौन से एम का पार्ट है, वो सब बेसिकली फाइव टू सिक्स पार्ट के हम नामकरण करना इम्पोर्टेंट है। जो जो इम्पोर्टेंट है वही नामकरण करना, ज़्यादा डीप वाला नामकरण मत करना। कितने एम का कौन सा पार्ट है वो सब हमें लिखना है और isometric view के हिसाब से लिखना है।
एरो निकाल लेंगे। एरो निकालने के बाद नामकरण कर देना एंड ऊपर लिख देना all dimension are in millimetre. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक कोने में आपको लिखना ही है कि all dimension are in millimetre. तो बेसिकली नामकरण कर देना बहुत इंपॉर्टेंट है। सो फ्रेंड्स, हमने पूरा डायग्राम बना लिया है, तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। So guys, let's hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो आपको करना है लाइक, ये वीडियो आपको कैसा लगा आपको करना है कमेंट। अगर आप चैनल पर नए हो तो आपको करना है सब्सक्राइब, क्योंकि आगे भी मैं engineering drawing and industrial engineering के रिलेटेड वीडियोस आपको देने वाला हूँ, जो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।